हेलो दोस्तों, आप सभी के वक्त बात करेंगे यहाँ पर अफल इंडिया के बारे में। दोस्तों, इस कंपनी से जुड़े हुए कुछ लेटेस्ट अपडेट डिस्कस करेंगे और इस कंपनी की ग्रोथ दोस्तों, प्रॉफिट की एबिलिटी, सब कुछ यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। अब यहाँ पर देखिए, जो निवेशक दोस्तों इसमें खरीदारी कर कर बैठे हैं या जो खरीदने के लिए इंटरेस्टेड है एक्चुअली, उनके लिए दोस्तों बढ़िया यहाँ पर अपॉर्चुनिटी क्रिएट हो रही है। अभी देखिए, जो मैं आपको इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ वो देखने के बाद आपको दोस्तों ये समझ में आएगा कि स्टॉक में कब खरीदारी करनी चाहिए और किस तरीके से इसमें इंप्रूवमेंट होगी। देखिए, ऐसा नहीं कि दोस्तों अब यहाँ पर आपके माइंड में आता होगा कि सर मार्केट तो अंडर द प्रेशर है और यहाँ पर आप कह रहे हैं कि इसमें अच्छी तेज़ी बनेगी। दोस्तों, मैं आपको जो चीज़ें बता रहा हूँ आने वाले समय में उसका इम्पोर्टेंट बहुत ज़्यादा है। और देखिए, जब मार्केट गिरता है तब हमें जो स्टॉक सिलेक्शन करने के लिए देखिए गिरावट में कौन सा खरीदे, तो यहाँ पर आपको अफिल इंडिया खरीदना चाहिए। उसके पीछे के रीज़न मैं अभी से आपको बता रहा हूँ, ये बात याद रखना। ऐसा नहीं कि यहाँ पर हम कल ही जाकर खरीदेंगे, मंडे को मार्केट ओपन होगा और लगातार हम यहाँ पर खरीदेंगे, ऐसा नहीं। हम यहाँ पर अभी से प्लानिंग कर रहे हैं दोस्तों, गिरावट वाले माहौल में कब यहाँ पर कौन से स्टॉक में खरीदारी करनी चाहिए वो यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पर दोस्तों जैसे कि अफिल इंडिया की बात करें तो इस कंपनी की कुछ रिपोर्ट है दोस्तों, वो रिपोर्ट यहाँ पर हम अंडरस्टैंडिंग करेंगे। और मैं आपको कहूँगा इस कंपनी के पास जो ऐसे कुछ एडवांटेज अवेलेबल है दोस्तों जो हमें लगातार बेनिफिट देने की एबिलिटी रखते हैं। तो चलिए यहाँ पर रिपोर्ट भी पढ़ लेते हैं क्या खास है कंपनी में। यहाँ पर दोस्तों रिपोर्ट आ चुकी है और यहाँ पर हम अंडरस्टैंडिंग करेंगे। अफिल इंडिया की बात करें दोस्तों तो एक कंपनी बेसिकली सबसे ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट कर कर बढ़िया तरीके से पैसे कमाती है। आपको यहाँ पर मैंने बहुत बार बताया कि खास कर कर देखिए कोई भी बिजनेस हो, छोटा बड़ा, और यहाँ पर आपको कहना चाहूँगा मल्टीनेशनल बिजनेस आल्सो बोल तो यहाँ पर वर्ल्ड वाइड पर चलने वाले जो बिजनेस है उनके लिए भी एडवर्टाइजमेंट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। क्योंकि देखिए आप यहाँ पर नया प्रोडक्ट लॉन्च करें या आपके यहाँ पर पुराने प्रोडक्ट की सेल बढ़ानी हो या आपके बिजनेस का पूरे यहाँ पर मार्केट में यहाँ पर परफॉर्मेंस दिखाना हो या आपके बिजनेस की एबिलिटी समझाना हो, आपके बिजनेस में क्या खासियत है वो दिखाना हो, तो इसके लिए दोस्तों क्या लगता है एडवर्टाइजमेंट। लोगों को पता कैसे लगेगा कि आपका बिजनेस है बोलकर और ये आपके पास बेनिफिट और एडवांटेज लोगों के लिए है बोलकर। इसलिए दोस्तों क्या लगता है दोस्तों आपको बताना चाहूँगा मार्केट में यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट इंपॉर्टेंट है। आप बोलेंगे सर इतनी बातें आप एडवर्टाइजमेंट पर क्यों कह रहे हैं, तो मैं आपको कहूँगा दोस्तों इसके पीछे है यहाँ पर ज़बरदस्त तरीके से अफिल इंडिया का हाथ। पूरे मार्केट में देखना, जब भी हम यहाँ पर कोई एप्लीकेशन ओपन करते हैं या दोस्तों यहाँ पर आप देखते होंगे यूट्यूब वगैरह पर या बढ़िया से बढ़िया यहाँ पर प्लेटफॉर्म वेबसाइट पर भी आप देखना आपको एडवर्टाइजमेंट आते हुए नजर आएगी।
तो इसमें जो यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट शो करना हो उसके पीछे दोस्तों इसका ही हाथ होता है। और आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर आप डिटेल देख सकते हैं इनके बिजनेस के बारे में। ये कंपनी काफ़ी अच्छी तरीके से बिजनेस करती है दोस्तों। यहाँ पर हम बहुत सी चीज़ें अंडरस्टैंडिंग कर सकते हैं, कंपनी की स्ट्रैटेजी वगैरह, पावर यहाँ पर उन्होंने बताया है। थोड़ा मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा दोस्तों, कंपनी देखिए वेरियस टाइप के यहाँ पर artificial intelligence machines, learning, deep learning, यहाँ पर आप देख सकते हैं फिक्सिबल एंड यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको बताना चाहूँगा नेटवर्क इफेक्ट्स है। बहुत से ऐसे जो हम देखें रिसर्च करने की बात हो, डेवलपमेंट की बात हो, ये कंपनी लगातार काम करती है। और यहाँ पर आपको नज़र भी आएगा दोस्तों एडवांस, यहाँ पर आप देखेंगे डाटा क्वालिटी, जो भी यहाँ पर इनके पास एक्सेलेंट परफॉर्मेंस है उसके यहाँ पर फ़ायदे मिलते हैं। इनके प्लेटफॉर्म बहुत अच्छे हैं, जो कि दोस्तों यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा जैसे कि क्लिक होते ही एडवर्टाइजमेंट आ जाती है, बोलते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वाले सिस्टम होते हैं वहाँ पर, ऑटोमेटिक जो सिस्टम होती है ना उसे यहाँ पर हम कह सकते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। और ये ऐसे सभी काम यहाँ पर अफिल इंडिया में होते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको पढ़ने को मिलेगा Affle India platform, consumer platform देख सकते हैं। इनके पास काफ़ी ज़बरदस्त यहाँ पर जो कस्टमर बेस है वहाँ पर हम देख सकते हैं पूरी तरीके से कंपनी के पास ऐसे बहुत एडवांटेज है। और मैं आपको ये भी कहूँगा, आप बोलेंगे सर इतना रिपोर्ट दिखाकर आप यहाँ पर क्या पूरा टाइम हमारा डालेंगे क्या? नहीं, मैं आपको खाली इतना फोकस कर कर समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप समझिए कि कंपनी के प्रॉफिट में देखिए दोस्तों, प्रॉफिट आफ्टर द टैक्स देखेंगे वो कितना तेज़ी से बढ़ रहा है, सिक्सटी नाइन सी हज़ार से बढ़ रहा है। यहाँ पर normalise P A T profit after the tax देखेंगे वो भी देखना यहाँ पर आपको नजर आएगा। ये चीज़ें बताती है कंपनी की कि कंपनी की एबिलिटी कैसे, रेवेन्यू देखना दोस्तों, कंपनी 49% से सी हज़ार परफॉर्मेंस दिखा रही है। तो ये यहाँ पर कंपनी की एबिलिटी प्रेजेंट करते हैं। कैश फ्लो आल्सो बहुत अच्छा है और E B I T D A देखेंगे वो भी काफ़ी ज़बरदस्त है। यहाँ पर दोस्तों हम अफिल इंडिया के टारगेट के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। अभी आपको बताना चाहूँगा दोस्तों इसके 1496 के टारगेट बताए गए हैं। और आपको कहूँगा ये तो लिमिटेड टारगेट है दोस्तों, कंपनी अनलिमिटेड परफॉर्म करने का दम रखती है। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि कंपनी यहाँ पर दोस्तों बढ़िया से बढ़िया कंपनियों के लिए वर्क करती है, तो कंपनी के पास ट्रेंड बहुत अच्छी है। और इसमें बड़े एनालिसिस का रिकमेंडेशन भी देखना दोस्तों, होल्ड करने के लिए कहा गया है। तो बोले तो कंपनी में एबिलिटी बहुत अच्छी है। और अभी यहाँ पर दोस्तों हम नेट प्रॉफिट को भी समझे। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर नेट प्रॉफिट पर आप इतना ज़्यादा यहाँ पर फोकस क्यों करते हैं, तो मैं आपको कहूँगा दोस्तों नेट प्रॉफिट ये चीज़ बताती है कि आपका बिजनेस कैसा है, आपकी एबिलिटी कैसी है, आप में कितनी स्ट्रेंथ है, यहाँ पर हमें दिखाई देती है। देखना ज़रूरी है, हम इसे निगलेक्ट करेंगे तो देखेंगे क्या। अब दोस्तों यहाँ पर हम बात कर लेते हैं इसमें खरीदारी के बारे में, अभी वॉल्यूम कैसा चल रहा है और मार्केट में इसका परफॉर्मेंस कैसे है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों आज इसमें हमें एक परसेंट के ऊपर की तेज़ी देखने को मिली है। और यहाँ पर मैं आपको एक साल का चार्ट पैटर्न दिखा दूँ तो आपको नजर आएगा दोस्तों जो अप ट्रेंड और बाद में डाउन ट्रेंड और बाद में यहाँ पर देखिए अप ट्रेंड और उसके बाद में गिरावट दोस्तों और यहाँ पर रिकवरी। अभी ये गिरावट में स्टॉक है बोले तो अभी यहाँ से आपको रिकवरी देखने को मिल सकती है, ये बात याद रखना। बोले तो आने वाला समय अभी इसमें अप ट्रेंड का रहेगा। बट यहाँ पर आप बात को भी याद रखना दोस्तों कि यहाँ पर मार्केट प्रेशर में हो तो अच्छे से अच्छे कंपनी में आपको गिरावट देखने को मिल सकती है। इसलिए क्या करना चाहिए, आप यहाँ पर पहले से खरीदार हो तो कंटिन्यू करना और फ्रेश एंट्री लेने वाले हैं तो दोस्तों आपको कहूँगा इसमें लगभग 950 या हज़ार रुपये के डॉट तो यहाँ पर हज़ार रुपये नहीं कहूँगा, उसके नीचे के यहाँ पर हमें टारगेट जैसे नजर आए अच्छे सूटेबल लगे प्राइस, उसमें आप खरीदारी कर सकते हैं। कंपनी के रिजल्ट ए वन रहते हैं दोस्तों। कंपनी का हर किसी फैक्ट जो देखे हम परफॉर्मेंस का जो भी यहाँ पर हम चेक करें उसके से यहाँ पर फैक्टर में कंपनी फिक्स बैठती है, बढ़िया है। आप यहाँ पर इसमें डेफिनेटली कंटिन्यू कर कर बेनिफिट उठा सकते हैं। Thank you so much.